क्या हुआ? नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब साथियों, स्वागत है आप सभी का IAS PCS by Exampur YouTube channel पर। मैं योगेश शर्मा एक बार फिर से आप सभी के सामने उपस्थित हूं। तो आज का 10 मिनट मात्र CSAT के लिए मैं आपका स्वागत है। आप सभी ने परमुटेशन कॉम्बिनेशन का पहला पार्ट देखा और आप सभी को बहुत अच्छा समझ में आया है। आपके कमेंट में देख रहा था, बहुत बहुत आभार आप सभी का। आप लोगों ने भी बहुत अच्छे शिद्दत से पढ़े थे आप लोग, ठीक है, ऐसे आगे तक पढ़ते रहिए। और जिन साथियों ने परमुटेशन कॉम्बिनेशन का पहला पार्ट नहीं देखा है वो साथी पहले पार्ट को कवर कर लें, जिससे कि दूसरे पार्ट की जब मैराथन क्लास हो तो आपको वो अच्छे से समझ में आए। ठीक है साथियों, चलिए शुरू करते हैं आज के ये 10 मिनट में जो हम CSAT के लिए देते हैं इस शो को। इसमें एक बार देख लीजिए कि आपके प्यारे विवेक सर का बर्थडे आने वाला है, 14 जनवरी को बर्थडे है सर का, ठीक है। तो उसके परिणाम स्वरूप आप देख रहे हैं कि सब्सक्रिप्शन दिया गया है 6 महीने का। W W dot test वाले डॉट कॉम पर आप जाइए, रजिस्टर्ड हो जाइए और आपको 6 महीने का सब्सक्रिप्शन मिलेगा, जिसमें आपको क्विज, पीडीएफ, टेस्ट सीरीज सब कुछ मिलने वाला है साथियों, सब कुछ मिलने वाला है, ठीक है। तो आप सभी इसको कर लीजिए। और एक और सूचना है आप सभी के लिए, ऐसे तो ये सेशन 11 बजे ही रात को लाइव होगा, तो आप सभी के लिए ये सूचना है कि ये जो आपका उपहार था ना, जो 1 जनवरी को दिया गया आपको, कौन सा उपहार, जिस पर आपको 25% का डिस्काउंट था एन ई डब्ल्यू न्यू 25 के साथ में। तो साथियों अगर आपको ये उपहार अभी भी लेना है तो अभी 12 बजे तक 1 घंटे का टाइम अभी बचा हुआ है, अगर कोई साथी लेना चाहे तो ले सकता है इसका, ठीक है, इस उपहार को ले सकता है, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। आज के सेशन की शुरुआत कर रहे हैं 4 क्वेश्चंस और बहुत ही शानदार जानदार से क्वेश्चन आपके सामने लेकर आया हूं मैं। साथियों ये 4 क्वेश्चन जो आप देख रहे हैं उनमें से पहला क्वेश्चन है CSAT 2018 का क्वेश्चन है साथियों, CSAT 2018 का क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है, यदि x बराबर x माइनस तीन और माइनस एक के बीच में है, मतलब कि जो x का वैल्यू होगा, जो x का वैल्यू होगा वो माइनस तीन, माइनस तीन और माइनस एक के बीच में होगा, तो मतलब माइनस तीन के बराबर नहीं है, माइनस तीन और माइनस एक के बीच में है। हो सकता है x का वैल्यू आप माइनस दो ले सकते हैं, x का वैल्यू आप माइनस टू पॉइंट फाइव ले सकते हैं, x का वैल्यू आप माइनस टू पॉइंट नाइन ले सकते हैं, x का वैल्यू आप टू पॉइंट नाइन नाइन ले सकते हैं, है ना। तो मतलब कि x का वैल्यू माइनस तीन से आगे नहीं जाना चाहिए। अगर हम, अगर हम नंबर सिस्टम के फॉर्मेट में समझें साथियों तो ये होता है हमारा, बीच में जीरो होता है, यहां प्लस वन होता है, प्लस टू होता है, प्लस थ्री होता है, यहां माइनस वन होता है, माइनस टू होता है, माइनस थ्री होता है, माइनस फोर होता है इधर में, ठीक है। तो माइनस एक से माइनस तीन के बीच में जितनी भी नंबर्स आएंगे वो सब x के वैल्यू हो सकते हैं साथियों। सिमिलरली y का वैल्यू जो है माइनस वन और एक के बीच में, मतलब यहां से लेकर यहां तक इसकी रेंज है। तो साथियों ये कह रहा है कि x square minus y square अगर हम करें, x की कोई वैल्यू ले लें, y की भी कोई वैल्यू लें, ऐसे जो क्वेश्चंस होते हैं ना साथियों, ये अब के एग्जाम्स में ऐसे कई सारे क्वेश्चंस आपको देखने को मिल रहे हैं। तो ऐसे क्वेश्चंस को टैकल करने का सबसे बेहतरीन अप्रोच है कि क्वेश्चन जो हमको फ्रीडम देता है ना, जो स्वतंत्रता देता है कि आप कुछ भी कर लो। जैसे इसने कहा कि माइनस एक और माइनस तीन के बीच में है x की वैल्यू, तो यार माइनस एक और माइनस तीन के बीच में कोई भी वैल्यू हो सकती है x की, तो तुम कोई भी वैल्यू मानने के लिए यहां पर क्या हो, स्वतंत्र हो, क्योंकि ये फ्रीडम आपको क्वेश्चन ने दी है। इसी फ्रीडम का आपको फायदा उठाना होता है साथियों। कैसे? जब आप x का स्क्वायर करोगे और y का स्क्वायर करोगे तो यहां से जो भी वैल्यू आएगी वो आपको बताएगी कि यहां से रिजल्ट क्या मिलने वाला है। आपने x का वैल्यू अगर माइनस तीन लेके चले आप, तो x स्क्वायर से अगर आपने x का वैल्यू माइनस तीन ले लिया तो x स्क्वायर पर आपका वैल्यू क्या मिलेगा, प्लस नौ मिलेगा। क्या मिलेगा साथियों, प्लस का नौ मिलेगा। लेकिन आप माइनस तीन से तो छोटी वैल्यू लेंगे ना, माइनस तीन से तो क्या लेंगे, छोटी वैल्यू लेंगे ना। जैसे आपने x का वैल्यू ले लिया साथियों 2.9 ले लिया है ना, तो 2.9 का जो स्क्वायर होगा वो प्लस नाइन से क्या होगा साथियों, थोड़ा सा कम होगा, थोड़ा क्या होगा, कम होगा। तो x का वैल्यू माइनस तीन हो नहीं सकता, माइनस तीन से थोड़ा सा क्या होगा, कम होगा। माइनस तीन से, माइनस तीन से आप थोड़ा सा इधर में जाएंगे तो साथियों उससे जो वैल्यू आएगी, x स्क्वायर से जो वैल्यू आएगी वो प्लस नाइन से क्या हो सकती है, ज्यादा नहीं हो सकती है। मतलब कि x स्क्वायर का वैल्यू प्लस नाइन नहीं होगा, प्लस नाइन से क्या होगा, थोड़ा कम होगा। सिमिलरली साथियों y का वैल्यू माइनस वन और माइनस प्लस वन के बीच में है, माइनस वन और प्लस वन के बीच में, तो आपने सपोज करो जीरो ही ले लिया, अगर आपने y का वैल्यू जीरो ले लिया, अगर आपने y का वैल्यू जीरो ले लिया तो y स्क्वायर भी क्या मिला आपको, जीरो मिला। लेकिन y का वैल्यू आप क्या ले सकते थे, y का वैल्यू आप 0.5 ले सकते थे। तो अगर y का वैल्यू आप 0.5 लेंगे साथियों तो यहां से y क्या मिलेगा आपको, 0.25 मिलेगा। तो यहां पर आप देखिए कि जो x square minus y square है, x square minus y square है, वो क्या होगा साथियों, जीरो और नौ के क्या होगा, बीच में होगा। जीरो जीरो और नौ के क्या होगा, बीच में होगा। X का वैल्यू जो है वो नौ से ज्यादा नहीं हो सकता है, ठीक है, और y का वैल्यू जीरो है ही, तो अगर हम देखें तो एक ही ऑप्शन है माइनस नौ, ये तो होगा ही नहीं क्योंकि माइनस का मॉडुलस करने पर जब आप स्क्वायर करते हैं तो प्लस प्लस मिलता है आपको, तो ये तो वैल्यू होगा नहीं साथियों, वैल्यू ये भी नहीं होगा। एक ऑप्शन ये बचता है जीरो और आठ, जीरो और आठ होगा नहीं क्योंकि आठ से तो ज्यादा भी जा सकता है ना, जब आप 2.9 लेंगे तो आठ से ज्यादा चला जाएगा, तो एक ही ऑप्शन बनता है डी ऑप्शन। ऐसे क्वेश्चन को ऐसे ही टैकल करना चाहिए, यही बेस्ट अप्रोच है। चलिए एक और क्वेश्चन में बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन ये है, आप देखिए अगला क्वेश्चन है एक्स, एक्स और वाई एक के अलावा धन पूर्णांक हैं। साथियों आपको पता है ना धन पूर्णांक कौन से होते हैं, पॉजिटिव नंबर्स कौन से होते हैं, पॉजिटिव नंबर्स कौन से होते हैं, पॉजिटिव नंबर्स कौन से होते हैं सर? पॉजिटिव नंबर होते हैं plus one, plus two, plus three होते हैं, प्लस फोर होते हैं, ये सब क्या होते हैं सर? सर पॉजिटिव नंबर होते हैं। तो एक्स और वाई एक के अलावा धन पूर्णांक है, मतलब x का और y का वैल्यू आप एक नहीं ले सकते, दो ले सकते हो, तीन ले सकते हो, चार ले सकते हो, पांच ले सकते हो, कुछ भी ले लो, है ना। फिर, फिर ये कह रहा है साथियों कि y x से बड़ा है, y को आपको x से बड़ा लेना है, तो भाई y को x से बड़ा लेना है तो y की वैल्यू आप y की वैल्यू तीन अगर लेते हो तो x की वैल्यू क्या ले लोगे, दो ले लोगे। Y की वैल्यू अगर आप चार लोगे तो x की वैल्यू तीन ले लोगे, बस इतना ही तो करना है। फिर, फिर आप जब ये वैल्यू ले लेते हो तो आप, आप ऑप्शन में पुट करके देख लो और आपको रिजल्ट मिल जाएगा। मैं फिर से कह रहा हूं, ऐसे क्वेश्चंस आपको फ्रीडम देते हैं, आप कोई भी वैल्यू ले लीजिए, आपका क्वेश्चन रॉन्ग नहीं होगा। बस आपको क्या करना है, सेटिस्फाई करना है उस इक्वेशन को। जैसे यहां पर कहा कि अगर मैं कहूं सबसे बड़ी संख्या को निरूपित करता है, क्या एक्स वाई बड़ी संख्या को निरूपित करेगा? चलो देखते हैं, पुट करके देखते हैं। एक्स वाई तीन गुणा दो क्या मिला आपको साथियों, छह मिला, है ना। अब यहां पर x अपॉन वाई अगर आप करेंगे तो तीन बटे दो, तीन बटे दो क्या होता है, डेढ़ होता है भाई, इससे तो छोटा ही है। फिर सॉरी तीन बटे दो क्यों होगा, दो बटे तीन होगा, दो बटे तीन होगा, ये तो और भी छोटा हो गया ना। अगर y अपॉन एक्स करोगे तो ये होगा तीन बटे दो, मतलब कि 1.5 होगा। फिर इस पर जाओ, d पर जाओ, x plus y upon x into y, तो x प्लस वाई तीन प्लस दो कितना हो गया पांच, और तीन दूनी कितना हो गया छह, तो पांच बटे छह। आप बताना किस ऑप्शन में आपको वैल्यू ज्यादा मिलेगी, इसमें ए वाले ऑप्शन में वैल्यू ज्यादा मिलेगी साथियों, इसलिए आपके क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा साथियों, ये हो जाएगा ये। क्या समझ में आ गया आपको? पक्का समझ में आया होगा, नहीं समझ में आया तो थोड़ा पीछे करके देख लीजिए, क्योंकि ये क्वेश्चंस ना आपको मैं बता रहा हूं, ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछे जा रहे हैं आपसे, ठीक है। तो इसलिए आप ऐसे क्वेश्चन को जो फ्री होल्ड क्वेश्चंस होते हैं जिनमें आपको फ्रीडम दी, दी जाती है कि आप कुछ भी मान सकते हो, आप मान लीजिए, लेकिन बस क्या करना है आपको, आपको इसकी कंडीशंस को क्या करना है, बस फुलफिल करना है। ठीक है साथियों, चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। एक और क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर तीन आप देखिए, क्वेश्चन नंबर तीन क्या कह रहा है, मुंबई के लिए 2018 का ही क्वेश्चन है ये भी। देखिए ये है कोडिंग डिकोडिंग, बहुत आसान से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए साथियों मैं आपको ये 10 मिनट का शो लेकर आया हूं जिससे आपको क्वेश्चन का लेवल पता लगता रहेगा, तो आपको थोड़ा सा अपने अंदर कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि हम CSAT को अच्छे से अगर टैकल करें तो ये कोई भी बड़ा हमारे लिए चुनौती नहीं बनेगा, कोई बड़ी चुनौती नहीं बनेगा। चलिए देखिए, मुंबई को एक कूट भाषा में लिखा गया, मुंबई को, मुंबई को, मुंबई को एक कूट भाषा में लिखा गया L S J X B C. Clear है साथियों, आप आराम से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। के एल एम मतलब कि ये क्या हो रहा है साथियों, माइनस वन पे जा रहा है। एस टी यू है ना, एस टी यू मतलब कि ये क्या जा रहा है साथियों, माइनस टू, ऐसे ही माइनस थ्री, ऐसे ही माइनस फोर, ऐसे ही माइनस फाइव, ऐसे ही माइनस सिक्स। सिमिलरली साथियों सब जब आप दिल्ली को करोगे D E L H I, तो डी से पहले आएगा सी, क्या आएगा भाई, सी आएगा। ई से पहले माइनस दो पर जाओगे तो क्या मिलेगा, सी मिलेगा। एल से माइनस तीन पर जाओगे तो आई मिलेगा। सी सी आई डी, इसी तरह से ये क्वेश्चन हो जाएगा C C I D D. Clear है? चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन आज के शो का, ये 10 मिनट जो आप देख रहे हैं CSAT के लिए, ठीक है। तो फोर्थ आसान है, एकदम आसान है। CSAT 2018 का क्वेश्चन है, मैंने अपनी तरफ से नहीं बनाया, ठीक है। 2018 का CSAT का क्वेश्चन है। क्या लिख रहा है भाई, R R A M O N, R A M O N, क्या लिख रहे हो, one two three four five, one two three four five. R को लिख रहे हो वन, ए को लिख रहे हो टू, एम को लिख रहे हो थ्री, ओ को फोर, एन को क्या लिख रहे हो, फाइव लिख रहे हो। ऐसे क्या लिख रहे हो आप साथियों, D I N E S H, Dinesh. Dinesh को क्या लिख रहे हैं, six seven five eight four nine, six seven five eight four nine. आपको क्या लिखना है, आपको लिखना है एच ए एम ए एम, है ना, हमाम को कोड करना है। तो आप बताना एच के लिए कोड क्या आया, नाइन आया। ए के लिए कोड क्या आएगा, ए के लिए टू आएगा। एम के लिए कोड क्या आएगा, एम के लिए कोड आएगा थ्री, तो यहां पर लिख दिया थ्री। ए के लिए कोड क्या आएगा, ए के लिए कोड आ रहा है टू, तो क्या आ गया भाई, टू आ गया, फिर आ गया थ्री, तो कोड क्या हो जाएगा, nine two three two three, nine nine two nine two three two three. B answer होगा, बी क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो साथियों आपने देखा चार क्वेश्चन मैंने फिर से टैकल किए आपके लिए, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन टैकल किए हैं। इनको देखते जाइए, ये आपको कॉन्फिडेंस देंगे, इनको देखते जाइए, ये आपको कॉन्फिडेंस देंगे साथियों। और मैं आपको बता दूं, ये जो कड़ी हमने शुरू की है कि प्रीवियस ईयर को देखना, इससे ना आपको कॉन्फिडेंस आएगा। मैं बार-बार बोल रहा हूं, इस सेशन को मिस मत किया करो, आप अधिक से अधिक इसको देखा करो और इससे नोट्स बनाया करो, ठीक है। क्वेश्चन को टैकल करने का एक अलग तरीके से हम देख रहे हैं कि भाई अगर कोई फ्री होल्ड क्वेश्चन है तो उसको कैसे टैकल करना है, तो ये सब टेक्निक्स होती हैं, ठीक है। चलिए अगली क्लास में फिर से आपसे मिलूंगा, अभी के लिए धन्यवाद साथियों, बाय, थैंक यू।